केंद्र सरकार ने छह देशों को तय मात्रा में प्याज निर्यात करने की अनुमति दे दी है। इसके लिए सरकारी agency National Cooperative Exports Limited NCEL प्याज की खरीद और निर्यात की व्यवस्था कर रही है। सरकार के इस फैसले के चलते लंबे समय से निर्यात पर बैन झेल रहे किसानों और ट्रेडर्स को थोड़ी राहत मिलने की उम्मीद जगी है। बता दें कि इससे पहले भारत सरकार ने मध्य पूर्व और कुछ यूरोपीय देशों के निर्यात बाजारों के लिए 2000 मीट्रिक टन सफ़ेद प्याज के निर्यात की अनुमति दी थी। केंद्र सरकार ने शनिवार को छह देशों के लिए प्याज निर्यात की अनुमति दी है। सर्कुलर के अनुसार छह पड़ोसी देशों बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात, यूएई, भूटान, बहरीन, मॉरिशस और श्रीलंका को निन्यानवे हज़ार एक सौ पचास मीट्रिक टन प्याज के निर्यात की अनुमति दी है। पिछले वर्ष की तुलना में 2023 से 24 में खरीफ एवं रबी फसलों की अनुमानित कम उपज की को देखते हुए घरेलू उपलब्धता सुनिश्चित करने और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मांग बढ़ाने हेतु प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया गया है। छह देशों को प्याज का निर्यात करने वाली सरकारी agency National Cooperative Exports Limited NCEL ने ई प्लेटफॉर्म के माध्यम से निर्यात किए जाने वाले घरेलू प्याज को एल एक कीमतों पर हासिल किया और मांग करने वाले देशों की नामित एजेंसियों को अग्रिम भुगतान के आधार पर तय दर पर आपूर्ति कर रही है। छह देशों को निर्यात के लिए आवंटित कोटे की आपूर्ति संबंधित देश की गई मांग के अनुसार की जा रही है। देश में प्याज के सबसे बड़े उत्पादक के रूप में महाराष्ट्र निर्यात के लिए एनसीईएल को सबसे बड़ा प्याज आपूर्तिकर्ता है। बैन के दौरान प्याज निर्यात के इस फैसले से महाराष्ट्र के किसानों को थोड़ी राहत जरूर मिलने की उम्मीद है। वहीं, इससे पहले केंद्र सरकार ने मध्य पूर्व और कुछ यूरोपीय देशों के निर्यात बाजारों के लिए 2000 मीट्रिक टन सफ़ेद प्याज के निर्यात की भी अनुमति दी थी। इससे गुजरात के किसानों सर्वाधिक लाभ मिलेगा, क्योंकि वहीं पर सफ़ेद प्याज की खेती सबसे ज्यादा होती है। उपभोक्ता कार्य विभाग के मूल्य स्थिरीकरण कोष के तहत रबी दो शून्य दो चार में से प्याज की बफर खरीद का लक्ष्य इस वर्ष पाँच लाख टन निर्धारित किया गया है। केंद्रीय एजेंसियां यानी एनसीसीएफ और नेफेड किसी भी भंडारण योग्य प्याज की खरीद शुरू करने के लिए खरीद, भंडारण और किसानों के रजिस्ट्रेशन का समर्थन करने के लिए एफपीओ, एफपीसी, पीएसी जैसी स्थानीय एजेंसियों को साथ जोड़ रही हैं। इसके साथ ही प्याज स्टोरेज में होने वाली हानि को कम करने के लिए कोल्ड स्टोरेज वाले स्टॉक की मात्रा को पिछले वर्ष के 1200 मीट्रिक टन से बढ़ाकर इस वर्ष 5000 मीट्रिक टन से अधिक करने का निर्णय लिया। पिछले वर्ष शुरू की गई इस प्रक्रिया से होने वाली हानि घटकर 10 प्रतिशत से भी कम रह गई है। Bureau report, Market Times TV.